अस्सलाम वालेकुम मैं आज बनाऊंगी matar pulao, एकदम खुशबूदार बनकर तैयार होगा, एकदम खाने में इतना लाजवाब कि आप एक बार भी खा लेंगे तो बार बार बनाने चाहेंगे। चलो उसको बनाने स्टार्ट करते हैं। तो मैं यहाँ चावल ली हूँ दो गिलास और मटर छील के रख दी हूँ। यहाँ पर है बे दो साइज़ का बड़ा प्याज, टमाटर है दो, हरी मिर्च है और शिमला मिर्च है और चॉप किया हुआ अदरक और लहसुन है। यहाँ पर मैं खड़े मसाले ले ली हूँ। एक फल है, ज़ीरा है, लौंग है या तेज़पत्ता है, यहाँ पर गरम मसाला है और लाल मिर्च थोड़ा सा। चलो उसको बनाने स्टार्ट करते हैं। तो मैं कुकर कुकर में बनाऊंगी। तो मैं सबसे पहले तेल डाल दी हूँ यहाँ पर। तो मैं खड़े मसाले डालूँगी। मैं तेज़पत्ता भी डाल दी यहाँ पर। तो उसको थोड़ी देर उसको भुनाई करेंगे मसाले को और फिर कटा हुआ प्याज डाल देंगे। प्याज को मैं गोल्डन होने तक फ्राई करूँगी। प्याज हमारा गोल्डन फ्राई हो गया है तो मैं इसमें डाल दूँगी चॉप किया हुआ अदरक और लहसुन। डाल दूँगी कटा हुआ हरी मिर्च और शिमला मिर्च कटा हुआ। उसको थोड़ी देर भुनाई करने के बाद मैं डाल दूँगी यहाँ पर डेढ़ चम्मच नमक और यहाँ पर जो गरम मसाला और लाल मिर्च था वो भी डाल दी। उस मसाले को अच्छे से भूनेंगे और फिर मटर डाल कर भी इसको अच्छे से मटर को भी फ्राई करेंगे। मटर को भुनना ही बहुत ज़रूरी है, नहीं तो अगर चावलों के साथ डालने से कच्चे कच्चे लगेंगे। इसलिए मटर को थोड़ी देर फ्राई करना है, उसके बाद <clears throat> कटा हुआ टमाटर डाल देंगे। मसाले हमारे भुन चुके हैं यहाँ पर, देख सकते हैं। तो आप पानी डाल देंगे। मैं दो गिलास चावल ली थी तो मैं तीन गिलास पानी डाली हूँ, तो मैं ऐसे ही पानी डाल दी। अंदाज़ा से पानी डाल सकते हैं। तो उस पानी को खौलाने तक हम वेट करेंगे थोड़ी देर। पानी खोल गया है हमारा, तो मैं अब डाल दूँगी चावल। चावल डाल देते हैं, उसको ढककर हम दो सीटी आने तक उसको पकाना है।
ढक्कन लग गया है तो दो सीटी आने तक उसको ठंडा करने के लिए रख देंगे। तो उधर मैं चटनी बना रही हूँ, टमाटर और धनिया पत्ते की चटनी। तो मैं यहाँ पर कुछ लहसुन और दो कच्ची मिर्च और धनिया और टमाटर कटा हुआ और उसमें नमक डाल के उसको मिक्सर में पीस लेंगे। तो हमारा चटनी बन के तैयार हुआ है। तो पंद्रह मिनट के बाद मैं ढक्कन खोलती हूँ। देख सकते हैं यहाँ पर कितना मज़ेदार और कितना स्पाइसी टेस्टी बना है matar pulao. अभी तो जाड़ों का मौसम है, मटर का भी सीज़न है, तो आप matar pulao इस तरह से, से बनाइए और खाइए। प्लीज़ आप अगर न्यू है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट में बताइएगा कि मेरा वीडियो आप लोगों को कैसा लगा। तो मैं यहाँ सर्व कर रही हूँ चटनी के साथ। बहुत लजीज matar pulao बनकर तैयार हुआ है। प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफिज़।